आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Adipurush के बवाल रुक ही नहीं रहा है, रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। और ये मेरा लास्ट लेक्चर है इस बार का, ठीक है, that's it. अब फिर हम लेक्चर्स नहीं बनाएंगे। वैसे आज बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ सामने आई है, साजिद मीर को चाइना ने साजिद मीर फिर से रोक दिया यूनाइटेड नेशन का डेजिग्नेटेड टेररिस्ट घोषित होने से। तो उस पर अभी प्रशांत मवानी सर लेक्चर बनाएंगे। तो हम बात करेंगे अभी ओम राउत और मनोज मुंतशिर शुक्ला की। तो गजब गजब बयानबाजी हो रही है और गजब चीजें हो रही हैं। अभी ए All India Cinema Workers Association AICWA ने नरेंद्र मोदी को लेटर लिखा, पत्र लिखा है। इस पत्र में जो है वो सुनिए क्या कहा गया है। जितने भी सिनेमा वर्कर्स, आपको पता ही है ना कि अभी अमेरिका में गिल्ड स्ट्राइक हो रही है, सारा हॉलीवुड ठप पड़ा हुआ है, सारे प्रोजेक्ट्स डिले हो गए हैं। क्यों? स्ट्राइक की वजह से। जहां राइटर स्ट्राइक पे जाते हैं, वर्कर्स स्ट्राइक पे जाते हैं। और यहां पे भी सारे सिनेमा जो भी काम करता है उन्होंने उन सबकी सर्वसम्मति से यह पत्र लिखा गया है नरेंद्र मोदी को। और इसी बीच जो है मनोज मुंतशिर शुक्ला का भी एक बयान आ गया, हम उसकी भी, भी बात करेंगे, ठीक है। ये चीजें मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपको जानने की जरूरत है कि क्या है, और इसीलिए मैंने सोचा है कि बहुत जल्द आ, मैं शुरू करता हूं, ठीक है, life and teachings of Lord Ram. तो इसमें मैं तीन, तुलसीदास की रामायण, वाल्मीकि रामायण और कंबन रामायण, इन तीनों को, वैसे 36 संस्करण है, ठीक है, अगर पूरे रामायण की बात करें तो इन तीनों को कंबाइन करके मैं बताऊंगा कि आखिरकार भगवान राम ने कहा क्या, ठीक है। अब क्योंकि देखिए भगवान राम की बात है, भगवान राम की टीचिंग्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और भगवान राम की टीचिंग्स हम सबको फॉलो करनी चाहिए, जो कि इस मूवी में दिखाया नहीं है। तो भगवान राम की टीचिंग्स जो हैं बहुत ही बढ़िया से, कौन थे भगवान राम, कैसे वो भगवान अवतार तो थे ही, बट कैसे वो स्टेटस उन्होंने पा लिया, वो आपको पता चलेगा श्री राम में। ऑल अबाउट लॉर्ड राम। और क्योंकि हम रामायण की बात कर रहे हैं तो और भी पात्र इंपॉर्टेंट है, तो भैया Adipurush से तो अच्छा है ये शानदार ऑडियो बुक सुन लो। तो एक तो श्री राम ये ऑडियो बुक और संक्षिप्त रामायण, ये दो ऑडियो बुक सुन लेंगे, आपको पूरा ज्ञान हो जाएगा। और ये आप सुन सकते हैं Kukufm पे। Kukufm की बात करें तो देश का number 1 audio show platform है। 15 लाख से ज्यादा एक्टिव हिंदी पेड सब्सक्राइबर, जो कि मंथली 45 लाख घंटे से ज्यादा का कंटेंट कंज्यूम करते हैं। ऑडियो बुक्स बहुत फ्लेक्सिबल होती है, बहुत ज्यादा। आप एक हार्ड बुक खरीदेंगे तो बड़ी महंगी मिलती है, लेकिन यहां पे जो ऑडियो बुक्स है, समझिए कि बहुत ही कम दामों में आप ढेरों ऑडियो बुक्स जो है वो सुन सकते हैं। और कहीं पे भी अगर आप जा रहे हैं, हेडफोन लगाया, ऑडियो बुक सुनते हुए चले गए, यानी कि बहुत ही ज्यादा आपको नॉलेज मिल सकती है, ठीक है।
और अभी इन्होंने अपनी नई कैटेगरी ओरिजिनल्स लॉन्च की है, जिसमें भागवत गीता, मिडिल क्लास मेंटालिटी से बाहर कैसे निकले, ये सारी शानदार ऑडियो बुक सुन के आप अपनी जिंदगी की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं अगर आप परेशान हैं तो। ओके, अभी coupon code SGS50 use करिए। अभी तक अगर आपने हैवी डिस्काउंट का फायदा नहीं उठाया है तो SGS50 coupon code use करके 99 का सब्सक्रिप्शन आपको 49 में मिलेगा, लेकिन ये सिर्फ फर्स्ट मंथ के लिए वैलिड है। तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करें, आपको डाउनलोड करें और जबरदस्त डिस्काउंट का फायदा उठाएं, आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा और ज्ञान तो मिलेगा ही मिलेगा। तो all India cine workers association ने नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है कि पहली बात एफआईआर कराई जाए, जितने भी मेकर्स हैं उनको जेल भेजा जाए। दूसरा, एफआईआर कराई जाए, फिर उसके बाद बैन किया जाए, Adipurush मूवी को हर जगह से हटा दिया जाए। वैसे आपको बता दूं कि मंडे को जो कलेक्शन था 600 करोड़ तो कमाई लेगी मूवी, लेकिन मंडे को जो कलेक्शन था वो 20 करोड़, मतलब बहुत ही लो। ओम राउत ने ऐसा लगता है बस नींद से उठे और उन्होंने रामायण बना दी, कोई रिसर्च नहीं इसमें दिखती। तो यहां पे पहले दो न्यूज की बात करेंगे। पहले तो AICWA ने बोला है कि भगवान राम हम सबके भगवान हैं, सनातन धर्म की बेइज्जती है ये, और जिस तरीके से उनको पिक्चराइज किया गया है, आस्था की बात ही नहीं है यहाँ पे, भगवान राम की बात है, वो हमको बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। तो जितने भी हैं, बाकी मैं और बता देता हूं कि पत्र में क्या लिखा हुआ है, ठीक है, एक एक चीज मैं आपको पढ़ के बताता हूं यहाँ पे, क्योंकि देखिए क्या होता है ना कि, चलिए अच्छा छोड़िए, मैं ऐसे ही बता दे रहा हूँ। होता क्या है कि आ, मतलब यहाँ पे बात रामायण की हो रही है और Adipurush बड़े समय से बन रही थी और 600 करोड़ की बन रही थी और सभी उसमें सीजीआई है, मतलब कुछ भी उसमें रियल नहीं लग रहा है। तो यहाँ पे यही बोला है कि जो मेकर्स हैं उनके ऊपर सख्त एक्शन लेने चाहिए। और यहाँ पे एक्टर्स पे भी बोला है कि क्या आपको दिखा नहीं, प्रभास, सैफ अली खान, कृति सेनन, इन तीनों को बोला है कि आपको दिखा नहीं कि कैसी मूवी बन रही है, आपको तभी बैक ऑफ जो है वो कर जाना चाहिए था, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया, ठीक है। तो इसीलिए इनके ऊपर एफआईआर होनी चाहिए। नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री को सोचिए, सारे सिनेमा वर्कर्स ने लिखा है, ठीक है, कि इन सबके ऊपर एफआईआर होनी चाहिए और इन सबको सजा मिलनी चाहिए और ये मिसाल होनी चाहिए। लेकिन मेरा मानना यह है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। देखिए जो हुआ सो हुआ, है ना, छोड़ दीजिए, अब इस मूवी को भूल जाइए, बैन कर दीजिए वो अलग बात है, लेकिन इस मूवी को भूल जाइए। बैन भी क्या, देखिए एक मूवी में बहुत लोगों के रोजगार होते हैं, मतलब बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं, तो वो सही नहीं रहेगा। बट वही आई और गई, that's it, just forget it, भूल जाइए इसको। अब बेइज्जती तो हो ही गई, नेपाल ने भी कर दी, बाकी सबने कर दी, लेकिन अब इस पर ज्यादा तूल देने की जरूरत नहीं है। और उसके बाद एक एक अभी बड़ा वक, जो वक्तव्य है मनोज मुंतशिर शुक्ला का, वो बड़ा फेमस हो रहा है। वो कह रहे हैं कि हनुमान जी जो है वो भगवान नहीं है, वो भक्त थे, हमने उनको भगवान बनाया है। हनुमान जी कोई फिलोसफर नहीं थे। ये मुझे लगता है कि मनोज मुंतशिर शुक्ला को बहुत ही शांत रहना चाहिए इस समय, एकदम बोलना नहीं चाहिए, क्योंकि वो फंसे हुए हैं। कोई भी जस्टिफिकेशन वो ना दे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ज्ञान की कमी है, वो दिख गया है। क्या बात कर रहे हो भाई, क्या बात कर रहे हो? गीता प्रेस की ही रामायण पढ़ लो, ठीक है, उसी में ही जब भगवान राम पहली दफा हनुमान को देखते हैं, हनुमान जी को देखते हैं, तो वो वेदों का वो बोलते हैं कि भाई ये तो वेदों का ज्ञाता लगता है। क्या बात कर रहे हो, हनुमान चालीसा ही देख लो, कैसी बातें हैं ये, मुझे समझ में नहीं आता है। किसके अवतार थे हनुमान जी? मनोज मुंतशिर शुक्ला को जब वो हनुमान नहीं है तो किसके अवतार थे? मैं मैं ये समझता हूं कि मेटाफर्स है, लेकिन किसके अवतार थे, है ना? तो ये जो बातें हैं ना, अजर अमर है, आपको पता है आठ चिरंजीवी में से एक है भगवान हनुमान। आज भी भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। आज भी जब आप भगवान हनुमान का नाम लेते हो, कितने लोगों की भूमि पुत्र पवन पुत्र हैं हनुमान, आपको पता है? जितनी आज भी अगर आप, आप हनुमान जी का नाम लोगे, कितने लोग हनुमान जी की पूजा करके एकदम उनका बेड़ा पार हो गया, पता है कि नहीं? तो बात इतनी सी है कि शायद मनोज मुंतशिर शुक्ला को ये सारी चीजें नहीं बोलनी चाहिए, शायद क्या नहीं बोलनी चाहिए, ये फंसते जा रहे हैं, है ना? तो ये दो न्यूज है। एक तो ये बोला गया है कि भाई एफआईआर तुरंत करो और साथ ही साथ इस मूवी को बैन करो। दूसरा यही बोला गया है कि जो मनोज मुंतशिर शुक्ला ने बोला है कि हनुमान जी जो है वो दार्शनिक नहीं है और हनुमान मतलब भगवान भी नहीं है, हमने उनको भगवान बनाया है। तो मुझे लगता है कि मेकर्स को बिल्कुल शांत हो जाना चाहिए और ठीक है, जो हो गया सो हो गया। अब नितेश तिवारी के रामायण बन रही है, अब देखना पड़ेगा। नितेश तिवारी बहुत ही ज़बरदस्त डायरेक्टर है, उनसे काफ़ी उम्मीदें भी हैं। ऐसा बोला जा रहा है कि रणबीर कपूर राम का रोल प्ले करेंगे और शायद केजीएफ स्टार यश जो है वो जो है वो रावण बनेंगे। फिलहाल देखेंगे क्या होता है, बट ये शानदार ऑडियो बुक आप ज़रूर सुने, श्री राम और संक्षिप्त रामायण Kukufm पे। और अभी जैसा कि हमने बताया SGS50 आपको कूपन कोड यूज़ करना है। 99 का subscription आपको 49 में मिलेगा, सिर्फ फर्स्ट मंथ के लिए वैलिड है। तो description कमेंट बॉक्स पर लिंक दिया, लिंक को क्लिक करें, आपको डाउनलोड करें और ज़बरदस्त डिस्काउंट का फायदा उठाएं। Thank you so much.